हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? होप आप सभी अच्छे होंगे। मुँह में घुल जाने वाले इन cookies की recipe आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ। इनको घर पर हम कढ़ाई में या फिर ओवन में बहुत ही इजीली बना सकते हैं और आधे घंटे के अंदर ये recipe बनकर तैयार हो जाती है। चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैं घी ले रही हूँ, देसी घी गाय का है और घर पर ही बना हुआ घी है। तो एक बड़े चम्मच के करीब, मतलब सब्जी का जो गोल चम्मच होता है ना, उतना मैंने घी लिया है। आप चाहे तो इस जगह बटर भी ले सकते हैं। इसको हमें अच्छे से फेंटना है ताकि एकदम क्रीमी हो जाए। इस तरह से फेंटेंगे तो ये एकदम क्रीमी हो जाएगा और एकदम हल्का हो जाएगा। तो जहाँ जब तक ये इस तरह का नहीं होता है हमें फेंटते जाना है। बटर को भी सेम इसी तरह से करना है अगर आप बटर यूज़ करते हो तो। अब मैंने यहाँ पर चीनी में इलायची पीसी हुई थी चीनी के साथ ही, तो यहाँ पर तीन चम्मच के करीब शक्कर डाल रही हूँ। मैं यहाँ पर एक कटोरी मैदा का मेज़रमेंट आपको बताऊंगी। यहाँ पर तीन चम्मच मैंने शुगर डाली। अगर आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो आप शक्कर की क्वांटिटी ज़्यादा भी कर सकते हैं, बट मुझे इतना ही ठीक लगा। और यहाँ पर एक चुटकी भर नमक डाला है। इन तीनों चीज़ों को अब हमें अच्छे से मिक्स करना है और दो से तीन मिनट तक अच्छे से फेंटना है। यहाँ साथ में दर्शिल भी मेरे पास ही बैठा हुआ है और बस ये बिस्किट बनाए जितने मेरे पास ही बैठा हुआ था वो बस वो कुछ न कुछ इनको लेने की कोशिश कर रहा था और मेरे बिस्किट बिगाड़ने की कोशिश कर रहा था। तो ये देखिए यहाँ पर हो गया है बैटर रेडी। और इसमें अब देखिए हमको जाएगा एसेंस। मैंने यहाँ पर बटर स्कॉच एसेंस लिया है, आप चाहे तो वनीला एसेंस या फिर किसी भी टाइप का एसेंस ले सकते हैं, नहीं तो फिर इलायची फ्लेवर ही बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पर मैंने दो से तीन बूंदें डाल दी थी। अब यहाँ पर हम ले लेंगे मिल्क पाउडर। तो जो एवरीडे नेस्ले नेस्ले का है ना, कोई सा भी आप कोई सी भी अमूल का कोई सा भी ले सकते हैं। तीन चम्मच भर के मैंने यहाँ पर मिल्क पाउडर ले लिया। आपको जितना पसंद है उतना आप डाल सकते हैं। तो मैंने तीन चम्मच डाला है, इससे बहुत ही अच्छा बाज़ार के जैसा टेस्ट आता है। तो यहाँ पर कुछ भी नाप तोल कर नहीं, फिर भी एक मेज़रमेंट के लिए मैं आपको चम्मच से डालकर बताती जा रही हूँ, ताकि आप इसी टाइप से बनाएंगे तो भी आपका एकदम परफेक्ट बनेगा। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेना है, कुछ भी लम्ब्स नहीं रहने चाहिए। तो यहाँ पर अब हमें ले लेनी है एक छलनी। छलनी टच हो रही थी थोड़ी सी, तो मैंने बैटर को थोड़ा नीचे किया।
और अब यहाँ पर हमें डालना है बेकिंग पाउडर, जो कि हम केक वगैरह बनाने में यूज़ करते हैं ना, वो वाला बेकिंग पाउडर। तो छलनी में ये देखिए जो भी मोटा भाग है वो ऊपर ही रह जाता है और ये वाला बेकिंग पाउडर है। तो आप कोई सी भी कंपनी का और भी हो तो यूज़ कर सकते हैं। आधा चम्मच मैंने यूज़ किया है। और यहाँ पर अब मैदा है, एक कटोरी भर के मैदा है मेरे पास। तो भी आप चम्मच अगर नाप कर बताऊँ तो दस बारह चम्मच मैंने यहाँ पर मैदा का यूज़ किया। इसको हमें अच्छे से छान लेना है। मैंने एक ही बार में सारा मैदा नहीं डाला क्योंकि हमने जितना नीचे जो मिक्सचर लिया था उसमें पहले हम एक बार इन सभी को मिक्स करके देखेंगे। अगर हमें ज़रूरत होगी तो हम मैदा को और डाल देंगे। तो एक बार मैंने चम्मच से ही मिक्स किया और देखा कि ये अभी तक थोड़ा सा गीला लग रहा है तो फिर मैंने थोड़ा मैदा और इसमें ऐड किया। आपको बस एक ही चीज़ ध्यान रखनी है कि मिक्सचर एकदम जैसा लोई बन जाए ना, उस टाइप का हो जाना चाहिए। तब तक आप उसमें मैदा डाल सकते हो। तो मैदा कम ज़्यादा वो सब आपको पता चल जाएगा जब आप मिक्सचर इस तरह का बनाएंगे। तो पूरा एक कटोरी मैदा इसमें मेरे को लग गया, कम दस से बारह चम्मच। साथ साथ में सफाई भी करते रहना चाहिए ना, ताकि ज़्यादा फैला नहीं हो। तो अब यहाँ पर देखिए, अब हमको स्मूथली हाथ से इस तरह से मिक्स करना है, बहुत ज़्यादा टाइट दबा दबा कर नहीं करना है। इसी से हमारे जो cookies है बहुत ही अच्छे सॉफ्ट बनेंगे। तो अब ये देखिए इस तरह का कुछ मिक्सचर हुआ है। आपको इस तरह से हाथ में लेकर देखना है। अगर आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा गीला है तो आप थोड़ा मैदा और डाल सकते हैं, और अगर आपको ड्राई लगता है कि ये बहुत ज़्यादा ड्राई हो गया है तो आप थोड़ा सा घी, एक चम्मच घी को फेंट कर इसके अंदर मिला सकते हैं। तो दोनों ही तरह से बस आपको यही ध्यान रखना है। तो बहुत ही अच्छा आपका जो ये है डो बनकर तैयार हो जाएगा। अब क्या करेंगे, मैंने एक सेरेलेक का चम्मच लिया है, ये सभी के घर में मिल जाता है, नहीं हो तो आप किसी भी टाइप का स्पून ले सकते हैं, कटोरी ले सकते हैं। इससे क्या है, लोई सभी एकदम परफेक्ट मेज़रमेंट में रहेगी, मतलब एक जैसे लोए बनेंगे। तो cookies का जो शेप है, नाप है, वो एक ही तरह का आएगा, अलग-अलग नहीं जाएगा। तो मैं इस तरह से भर भर के एक बार सारी लोइयाँ रख लेती हूँ। तो यहाँ सारी लोइयाँ हो गई है रेडी। और अब क्या करना है, हमें दोनों हाथों के बीच में इस तरह से गोल गोल घुमाते जाना है, हल्के हाथों से, ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाना है। और आपका मनपसंद शेप देना, आप चाहे तो गोल रख सकते हैं, स्क्वायर, रेक्टेंगल, आपको जो भी जैसा भी शेप पसंद है आप उस तरह का शेप रख सकते हैं। तो बस ज़्यादा मोटा नहीं रखें क्योंकि सेकने में फिर टाइम बहुत ज़्यादा लगता है ना। तो नॉर्मल साइज़ जो होती है, नॉर्मल सा बस उतना सा रखना है। तो मैं यहाँ पर देखिए इस तरह का चौकोर शेप रख रही हूँ।
और आपको इनको थोड़ी थोड़ी दूरी बनाकर रखना है। यहाँ पर ये एक बिस्किट दर्शन ने ख़राब कर दिया, वापस से इसको सही करना पड़ेगा। वो मेरे पास बैठकर बस यही काम कर रहा है। तो ये फिर से हो गया ऐसे ही और रख देते हैं इनको थोड़ा थोड़ा सा हम दूर रखेंगे ताकि ये थोड़ा सा फैलते हैं जब ये पकने लगते हैं। तो अगर आप एकदम पास पास रखेंगे तो हो सकता है ये चिपक भी जाए। इस तरह से मैंने सारे cookies बना लिए। तो एक कटोरी मैदा से मुझे करीब ये पंद्रह दिख रहे हैं I think पंद्रह बने हैं। और इनको पंद्रह मिनट के लिए मैंने फ्रिज में रख दिया ताकि जो बटर घी होता है वो सेट हो जाए और एकदम फैले नहीं। मैं आज इनको एयर फ्रायर में बनाने वाली हूँ। इसको मैंने पहले से प्रीहीट कर लिया था पाँच मिनट के लिए एट्टी डिग्री पर। तो पर मैं आपको बताऊंगी कि इनको अपने घर पर कढ़ाई में भी किस तरह से बनाते हैं। तो मैंने पहले इसको एयर फ्रायर में रख दिया है 160 डिग्री पर 15 मिनट के लिए बेक होने के लिए रख दिया। ये बनता है जितने मैं आपको बता देती हूँ। तो आपको इस तरह से एक कढ़ाई ले लेनी है और कढ़ाई के अंदर आप चाहें तो नमक डाल दीजिए, नहीं डाले तो भी चलेगा। यहाँ पर एक प्लेट के ऊपर इस तरह से आपको फॉयल पेपर लगा देना है। ये लगाने से आपकी प्लेट जलेगी नहीं और हीट सभी बिस्किट पर एक जैसी आएगी। और एक इसके नाप का ही एक बर्तन लीजिए जो कि इसके ऊपर अच्छे से कवर हो जाए, ढक्कन बन जाए। इसको भी आपको प्रीहीट कर लेना है और अच्छे से प्रीहीट हो जाए, मतलब गर्म कर लेना, अच्छे से गर्म हो जाए। उसके बाद आप इस तरह से एक एक करके बिस्किट रख सकते हैं। ये मैंने आटे के बिस्किट बनाए हैं, तो इसकी recipe मैं आप सभी के साथ बाद में शेयर करूँगी। और इसीलिए मैंने सोचा कि यही मैं बता देती हूँ, क्योंकि मैंने अभी जो मैदे वाले बनाए थे उसको मैंने कढ़ाई में नहीं बनाए। तो आप सेम यही प्रोसेस कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए बिस्किट एक बार बन गए हैं पंद्रह मिनट। अब पीछे की साइड से मैं इनको तीन से चार मिनट के लिए फिर से बेक कर लूँगी ताकि ये पीछे से भी थोड़े से अच्छे से बेक हो जाए। तो इन सभी को हमें बहुत हल्के हाथों से पलटना है, क्योंकि इस टाइम ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं, बिखर भी सकते हैं। तो इन सभी को मैंने देखिए पलट दिया है और फिर से बेक होने के लिए रख देंगे। पाँच मिनट के बाद में ये एकदम रेडी है। टोटल मुझे ट्वेंटी मिनट लगे हैं इनको बेक होने में। और अगर आप कढ़ाई में बना रहे हैं तो आपको पच्चीस से तीस मिनट लग जाएंगे कढ़ाई में बनाने में। तो यहाँ पर देखिए ये हो गए cookies रेडी। इनको हम एक ट्रे में सर्व कर लेते हैं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने हैं और मार्केट से लेके आते हैं उनसे तो कहीं ज़्यादा बहुत अच्छे बने हैं। और इनका टेस्ट क्योंकि हम घर पर बनाते हैं तो अच्छे तो बनने ही हैं। और यहाँ पर मैं एक तोड़ के भी बताती हूँ आपको कि ये कितने सॉफ्ट बने हैं। ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट बने हैं और जिनके दांत नहीं है वो भी इनको आराम से खा सकते हैं। इनको आप होठों से खा सकते हो और मुंह में जाते ही घुल जाने वाले। बहुत ही अच्छा टेस्ट आया है इनका। और आप यही जो सेम क्वांटिटी आप रख सकते हैं इसी वीडियो को देखकर बहुत ही अच्छे बिस्किट बनेंगे। आप cookies बिस्किट जो भी बोलना है बोल सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे ये cookies हो गए हैं रेडी।
तो फ्रेंड्स, मेरे को बता दीजिए आप कमेंट करके ये recipe आप सभी को कैसी लगी है। मैं खाकर भी दिखा देती हूँ। ये देखिए, बहुत ही आसानी से टूट रहा है। तो आपको देखते ही लग रहा होगा कि ये मतलब कैसे बने हैं। तो सोचिए खाने में भी कितने अच्छे बने होंगे। recipe कैसी लगी है मुझे कमेंट कर कर जल्दी से बता दीजिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स फैमिली में ये recipe शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, बाय बाय।